यूरोप में हाहाकार मच गया है क्योंकि यूरोप में चुनाओ का रिजल्ट आया है उसे देखकर तो यही कहेंगे वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान की तरफ से भार्किये पीएम को बधाई संदेश आया है जियो पॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है हमेशा की तरह जा अखिरकार उन्हें बधाई दे दिये अमेरिका से लेकर चीन तक से बधाई संदेश अब तक आ चुके हैं लेकिन पडोसी पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने चुपी साध रखी थी चीन से लोटा पाकिस्तानी पी-म सहवासरीप ने एक्स पर लिखे अपने छोटे से मेसे पाव को भाव तक नहीं दिया यहां तक भारत के साथ बैर करने वाले माल्दिव के राश्पती मोहमद मुईजू नहीं और बुलाया गया पाकिस्तानी एक्सपर्ट को उमीद थी कि भारत अब पाकिस्तान के परती अपनी नीती में नर्मी ला सकता है लेकिन ऐसा हुआ नहीं यही सहबाद सरीफ के एक लाइन के ट्विट में नजर आ रहा है इससे पहले भारतीय प्रधानमंत्री ने सहबाद सरीफ के पीएम बनने पर एक लाइन का बधाई संदेश दिया था पाकिस्तान इससे जल भुन गया है भारत ने साफ कर दिया है कि पाकिस्तान के साथ उसके र सालिया पाकिस्तानी नेता लगातार कह रहे हैं कि भारत को अब संबन सुधारना चाहिए पाकिस्तानी विदेश मंत्री इसाक डार ने पिछले दिनों कहा था कि भारत के साथ फिर से बैपार सुरू करने का विचार किया जा रहा है वहीं भारत ने साफ कर दिया है कि बिना आत बीच जम्मू कस्मीर के रियासी जिले में रवीबार साम आतंकियों ने तिर्थ यात्रियों की एक बस पर हमला कर दिया निहते लोग जो बैसलो देवी जा रहे थे उनकी बस पर आतंकियों ने गोली बरसा दी और इस घटना में तीन महिलाओं समेत दस लोगों की मौत हुई और 33 घायल हो गए इस घटना के बाद सोसल मीडिया पर आल आईज ओन रियासी यानि सभी की निगाहें रियासी पर है हैस्टेक चल रहा है इसी हैस्टेक के साथ अब डच सांसद ग्रीट विल्डर्स ने भी भारत और हिंदूों का समर्थन किया है उन्होंने एक्स पर एक पोश्ट में लिखा कस्मीर घाटी में पाकिस्तानी आतंकियों को हिंदूों की हत्या करनी की इजाज़त न दे अपने लोगों की रच्छा करो भारत जिहादी आतंकी समूल असकरे तैवा की एक साखा पाकिस्तान समर्थी दरेजिसेंट फ्रंट ने रवीवार को जम्मू क पस्मीर के रियासी जिले में तिर्थी आत्रियों के बस पर हमले की जिम्मेदारी ली है एक संदेश में टी आरेप ने परेटकों और गैर अस्थानिये लोगों पर ऐसे हमलों की चेताउनी दे है यही कारण है कि गिट विल्डर्ट ने अपने ट्वीट में पाकिस्तानी आ लेकिनी सातंकी हमले के जरिये पाकिस्तान ने अपनी उपस्तिती दिखा साथ ही यह भी साफ है कि पाकिस्तान के संब्ध कितने मुश्किल होंगे यहासी के हमले को लेकर सोसल मीडिया पर भी लोग बढ़के हुए है ऑल आइज ओन रियासी हैस्टेक के साथ लोग अपना ग वज़सा इस बात को लेकर भी है कि आखिर जब दूसरे देश का मामला होता है तो बॉलिवुड एक्टिव हो जाता है लेकिन अपने देश में आतंकी हमले में बच्चे मारे जाते हैं तो यह खामोस हो जाता है गिट विल्डर्स के ट्वीट की लोग सराहना कर रहे हैं क्य कि उन्होंने भारतिये नहों कर भी हमले के खिलाब बयान दिया है आपको बतादे दुनिया भर्मेना इस वक्त एक परिवर्थन देखने को मिल रहा है भले ही कई सारे देशों आरोप लग रहा है कि भारत के चुनाओ में हेर फेर करने की कोशिस करी पर इन्होंने अपने द परकार को भारी नुकसान पहुचा दिया है रवी बार को हुए संसदिये चुनाओं में बड़ी सफलता हासिल की है इतना ही नहीं फ्रांस के राश्पती एमेन्वेल मेक्रोन को भी चुनाओं में करारी सिकस्त जेलनी पड़ी है कुल 27 सदस्य देशों वाले यूरोपिय संग में सत्ता की चाबी दच्छिन पंथी दलों के हातों में खिसकती हुई नजर आई है और इटली की प्रधान मंतरी जोर्जिया मेलोनी की पार्टी की सीट यूरोपिय संग संसद में दोगनी हो गई है जर्मनी की धूर दच्छिन पंथी पार्टी अल्टरनेटिव और जर्मनी को भले ही अपने उमिद्वारों से जुड़े घुटालों का सामना करना पड़ा हो लेकिन पार्टी ने देश के चांसलर ओलाफ सोल्ज की सोसल डेमोकरेट्स पार्टी को मात देने के लिए प्रया पायू के मुद्दे पर और अधिक दच्छिन पंथी रूख अपना लिया जिसके कारण 720 सीट वाले उरोपिय संसद में उनकी पार्टी अब तक सबसे बड़ी पार्टी बने रहने के रूप में सफल साबित हुई है इस बात को लेकर कोई सक नहीं है कि रवीवार को रात को हुए संसदिये चुनाओ में फ्रांस में मेरिला पेन की नेशनल रेली पार्टी ने अपना दबदबा कायम किया जिसके कारण मैक्रोन ने राष्टिये संसद को तुरत भंग कर मध्यावदी चुनाओ की घोशना कर मैक्रोन के लिए ये बड़ा राजनीतिक जोखिम है क्योंकि उनकी पार्टी को और अधिक नुकसान सहना पड़ सकता है लेपेन ने इस चुनाओती को स्युकार करते हुए कहा हम देश को बदलने के लिए तयार हैं फ्रांस के हीतों की रक्षा के लिए तयार बड़े पैमाने पर प्रवासन की समस्या को समाप्त करने के लिए तयार है मैकरोन ने अपनी करारी हार को सिकस्त करते हुए ये कहा कि मैं आपका जनादेश स्विकार करता हूँ आपकी चिंताओं से वाकिफ हूँ और मैं इन्हें हल किये बिना नहीं जाओंगा। उन्होंने कहा कि अचानक चुनाओ की घोशना करना केवल उनकी लोकतांत्रिक साख को ये कांकीत करता है। यूरोपिय संग के 27 सदसिये वाले देशों में सबसे अधिक आवादी वाला देश जर्मनी में अल्टरनेटीव फोर्ट जर्मनी के कई सिर्श उमिद्वारों के नाम घोटाले में सामिल रहे पर इसके बावजूद पार्टी का मत परतीसत बढ़ गया राइट विंग्स की पार्टियां यहां जादा आ रही हैं इसके पीछे कारण समझेए। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है कि यूरोप में जिस तरीके से बाहर से लोग आते चले गए घुसपैठिये, माइग्रेंट्स और खुली बाहों से इन्होंने उन्हें स्वीकार अब यह उनके लिए दिक्कते पैदा कर रहे हैं। इरोप में जगा जगा परदर्सन और बहुत सारी ऐसी चीजे देखते हुए अब इन्हें समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। यही वज़ा है कि राइट विंग के लोग कहते हैं कि हमें अब यहां से निकाल फेकना है हमारे अपने कल्चर को बचाना है यह सारी चीजे अब पकड मजबूत हो रही है और पकड मजबूत होने को लेकर मुस्लिम सरनार्थियों को लेकर जादा कदम उठाने की बात हो रही है। मतलब दुनिया भर में राइट विंग की पार्टियां अब लोग ढूंड रहे ह कहते हैं ना जब धरती लगे फटने परसाद लगे बटने कुछ वैसा ही हो रहा है इस वक्त यूरोप में भी वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आप क्या राय है कमेंट कर जरू बताएं जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई ख़बर के साथ